Hello Friends, स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Vikas31Tech। तो फ्रेंड्स, अगर आप एक पेटीएम यूज़र हैं, आप पेटीएम चलाते हैं और आपके पेटीएम में केवाईसी भी नहीं हुआ है और आप अपने पेटीएम वैलेट के पैसों को अपने बैंक में ट्रांसफ़र करना चाहते हैं या किसी के भी बैंक अकाउंट में भेजना चाहते हैं, लेकिन आपको ये नहीं पता कि ये कैसे करते हैं, कैसे मैं अपने पैसों को भेजूं, तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूँ कि आप Bina KYC के अपने पेटीएम वॉलेट के पैसों को कैसे किसी के भी बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र कर सकते हैं या अपने बैंक अकाउंट में कैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, तो वीडियो को पूरा शुरू से लेके लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, हम आ चुके हैं अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन के ऊपर, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं। तो इसमें सबसे पहले हमें पेटीएम की जो एप्लीकेशन है इसको ओपन कर लेना है। मैं इस पर क्लिक करके इसे ओपन कर लेता हूँ। तो फ्रेंड्स, ये होम स्क्रीन आपके सामने ओपन हो जाती है इसकी, ठीक है। इस तरीके से ये दिखाई देती है, आप देख सकते हैं। तो इसमें हमें सबसे पहले क्या करना है, मैं आपको पेटीएम वैलेट में सबसे पहले अपने अमाउंट दिखा देता हूँ। तो मैं सिंपल इस पेटीएम वैलेट के ऊपर क्लिक करता हूँ। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरे सौ रुपये पड़े हैं पेटीएम वैलेट में और मैं अपने इन पैसों को बैंक में ट्रांसफ़र करना चाहता हूँ। तो वो कैसे करना है वो मैं आपको प्रोसेस बताऊँगा। बैक आ जाएंगे यहाँ से। उसके बाद आपको यहाँ पे टॉप पे राइट कॉर्नर में यहाँ पे आप देख सकते हैं सर्च का एक आइकन दिखाई देगा। आपको सिंपल इस सर्च वाले आइकन के ऊपर क्लिक करना है। तो जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपके सामने आपको यहाँ पे टाइप करना है रेंट पेमेंट। तो आपके सामने ये आइकन आ जाएगा, आपको सिंपल इसके ऊपर क्लिक करना है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं टू बैंक अकाउंट और टू यूपीआई आईडी। तो अगर यूपीआई आईडी है आपके पास तो यहाँ पे आप यूपीआई आईडी डाल सकते हैं उसके बैंक की, ठीक है, या फिर कोई भी यूपीआई आईडी आप डाल सकते हैं यहाँ पे। उसके बाद अगर आप बैंक अकाउंट डालना चाहते हैं तो सिंपल इस टू बैंक अकाउंट वाले पे क्लिक करना है। यहाँ पे आप उसे बैंक अकाउंट की सारी डिटेल आ जाएंगी। जैसे मैं इस पर क्लिक करके दिखाता हूँ, ये आप देख सकते हैं यहाँ से आप कोई भी बैंक सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। और उसके बाद आपको वही अकाउंट नंबर, जैसे मान लीजिए आईसीआई बैंक है तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अकाउंट नंबर, अकाउंट नंबर डलेगा, दोबारा से होल्डर नेम डलेगा, ठीक है, और मोबाइल नंबर ऑप्शनल है। और सिंपल आपको प्रोसीड पे क्लिक करना होगा, ठीक है। यहाँ पे लिखा भी है कि आईएफएससी कोड की भी आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी इस बैंक के लिए। यहाँ से बैक आ जाते हैं। तो मैं आपको यहाँ पे अब यूपीआई आईडी डाल के करके दिखाऊंगा। तो मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आप यूपीआई आईडी डालनी है आपको, नीचे मोबाइल नंबर है, ठीक है। ये ऑप्शनल है, ये आप चाहे ना डालें, बस आप यूपीआई आईडी डाल दें जो भी बैंक है। तो मैं यहाँ पे जल्दी से कोई एक यूपीआई आईडी डाल देता हूँ।
तो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे एक यूपीआई आईडी डाल दी है। उसके बाद आपको यहाँ पे नीचे प्रोसीड का जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है, आप मोबाइल नंबर को ब्लैंक छोड़ सकते हैं, अपलोड रेंटल एग्रीमेंट इसको भी आप ऑप्शनल रख सकते हैं, ये भी ब्लैंक छोड़ सकते हैं। उसके बाद आपको प्रोसीड पे क्लिक करना है, तो मैं इस पर क्लिक करता हूँ। उसके बाद आपके सामने ये स्क्रीन आ जाएगी, आपको यहाँ पे कंफर्म एंड प्रोसीड करना होगा। तो आपको सिंपल इसके ऊपर क्लिक करना है, तो मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। तो आप देख सकते हैं ऊपर डिटेल आ गई है जिसके नाम से वो अकाउंट है, ठीक है। यहाँ पे आप कितने रुपए भेजना चाहते हैं, तो मैं यहाँ पे 99 लिखूँगा क्योंकि वो एक रुपया एक्स्ट्रा लेता है, ठीक है। यहाँ पे मैं प्रोसीड टू पे पे क्लिक करूँगा। जैसे मान लीजिए मैं 99 भेजना चाहता हूँ तो मैं प्रोसीड टू पे पे क्लिक करूँगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मुझे पेमेंट करने के काफ़ी सारे ऑप्शन आ गए हैं जो कार्ड ऐड हुए हैं। आपको कोई भी कार्ड सेलेक्ट नहीं करना, आपको क्या करना है, आपके पेटीएम वैलेट से पेमेंट करनी है, पेटीएम वैलेट से बैंक में भेजने हैं। तो मैं ये पेटीएम बैलेंस वाला जो ऑप्शन है मैं इसको सिलेक्ट करूँगा। तो मैं इस पर क्लिक करके इसे सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो आप देख सकते हैं 99.99 हो गए, मतलब हंड्रेड रुपीज़, एक रुपया लग जाता है इसमें चार्ज का, ठीक है। तो यहाँ पे ये सौ रुपये हैं मेरे इसमें, तो 99.9 पूरे हंड्रेड चले जाएंगे इस तरीके से, ठीक है। एक रुपये इनका चार्ज लग जाता है। तो हमें सिंपल पे के ऊपर क्लिक करना है। तो ये आप देख सकते हैं स्टेटस हो रहा है, थोड़ा सा प्रोसेस लेता है एक दो मिनट का। ये आप देख सकते हैं पेमेंट रिसीव हो गई, ठीक है। ये अमाउंट ट्रांसफ़र हो जाएगा इन ए फ्यू मिनट्स। ये थोड़ा सा वेट कर लेते हैं हम, ज़्यादा वेट नहीं करना पड़ता इसमें, एक दो मिनट का ही वेट करना पड़ता है और वो सक्सेसफुली ट्रांसफ़र हो जाता है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे सक्सेसफुली ट्रांसफ़र हो गई है। यहाँ पे मुझे मैसेज आ गया है, तो मैं आपको दिखा देता हूँ सक्सेसफुली कैसे हुआ है, वहाँ पे कहाँ पे शो होता है वो। तो यहाँ सिंपल अपनी प्रोफाइल के ऊपर लेफ्ट साइड में क्लिक करना है। उसके बाद आपको ये ऑर्डर्स एंड बुकिंग्स का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको सिंपल इस पर क्लिक करना है और आप यहाँ पे देख सकते हैं रेड पेमेंट हो चुकी है 99.9 your order is successful, ठीक है। तो इस तरीके से आप भी अपने पेटीएम वैलेट के पैसों को किसी के भी बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र कर सकते हैं और आपको KYC की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। ये सबसे आसान तरीका है। तो फ्रेंड्स, अब आप ये अच्छे से सीख गए होंगे कि आप किस तरीके से अपने पेटीएम वैलेट के पैसों को किसी के भी बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र कर सकते हैं और आपको KYC की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये तरीका मैंने आपको बता दिया है। अगर फिर भी इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है आपके माइंड में, कोई भी क्वेरी है, तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you.